ईव टीजिंग, छेड़छाड़ के मामले, ठीक है, घर पे, पब्लिक प्लेस पे, इवन पब्लिक प्लेस पे रेप हुआ, कहाँ पे? बंगाल में। अभी कुछ टाइम पहले ये सब चीज़ों को हमने गने देखा है और उस इंसिडेंट के बाद बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट सुनने में भी आ रहे हैं, ठीक है। तो आप लोगों ने देख लिया होगा आज Kamini जी का वीडियो। उनके वीडियो में मैं बाद में आऊँगी, लेकिन मैं यहाँ पे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि बहुत सारी चीज़ें हैं जो हर लड़की फेस करती है, चाहे वो ईव टीजिंग के मामले में हो, ठीक है, पब्लिक बसेस में हो, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें छुपा ली जाती हैं, राइट। लेकिन मैं यहाँ पे आज बिल्कुल तारीफ़ करूँगी Kamini जी की, जिस तरह से उन्होंने शॉर्ट, मेरे ख्याल से सात मिनट कुछ का वीडियो है और वो सोशल मीडिया पे उन्होंने डाला है। कहीं ना कहीं देखिए Influencer है, और मैंने जो इनकी देवरानी है उनका भी वीडियो देखा जहाँ पे वो भी एक जो माँ है ना, माँ हमेशा डरती है कि अगर उनकी स्पेशली बेबी गर्ल है तो उसका एडमिशन हम स्कूल का कराएँ तो पास में ही कराएँ, दूर ना हो, वो उनके दिमाग में है। और मुझे लगता है कि वो अपनी जगह बिल्कुल ठीक है, क्योंकि कुछ लोगों की वजह से चाहे मदर्स हो, चाहे छोटी बच्चियाँ हों, चाहे बूढ़ी औरतें हों, ठीक है, छोटे बच्चे हों, सब डर में जी रहे हैं। लेकिन कब तक हमारा जो लॉ एंड ऑर्डर है, कब तक बहुत सारी चीज़ें चेंज होने की ज़रूरत है, राइट। और आज मैं इन्हीं चीज़ों पे बात करूंगी। So friends, welcome to my channel, it's me Swati. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग मज़े में होंगे, बढ़िया होंगे। और इससे पहले भी मैंने एक वीडियो डाला था, जिसने नहीं देखा ज़रूर देखना, और जिसको पता है कि वो लाइव जो कल Kamini और इनके हस्बैंड आए थे वो डिलीट क्यों हुई, क्या हुआ था, क्या रीज़न हुआ था, अगर किसी को कुछ पता है तो ज़रूर मुझे बताना। तो मैंने देखा वीडियो और इनका बहुत छोटा सा वीडियो आया है, हालाँकि मैं भी खुद थोड़ा सरप्राइज थी कि सात मिनट चालीस सेकंड का वीडियो है, हम्म, इतना छोटा वीडियो इन्होंने क्यों डाला। लेकिन जब मैंने टाइटल पढ़ा, ठीक है, मैं कल ही कह रही थी जब ये इस तरह की हम चीज़ें देखते हैं ना कि यहाँ बंगाल में जो आपने अभी कुछ टाइम पहले देखा था कि वर्क प्लेस मतलब हॉस्पिटल में, ठीक है, उस डॉक्टर का जो रेसिडेंट डॉक्टर है उसका रेप किया गया। जब वर्क प्लेस पे लड़कियाँ सेफ नहीं है, पब्लिक प्लेसेस में सेफ नहीं है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट में सेफ नहीं है, आए दिन हम इतनी सारी चीजें सुनते हैं। तो Kamini जी का जब ये वीडियो आया, ठीक है, और उस टाइम पे भी मैंने कहा था कि इस ये चीजें कभी भी किसी के साथ भी हो सकती है, सबको मिलके आवाज उठानी जरूरी है। और आज ऐसा ही एक एग्जाम्पल, ऐसा ही एक जो इंस्टेंस है वो किसने शेयर किया है अपना, Kamini जी ने। बहुत बड़े यूट्यूबर हैं, पांच लाख कुछ सब्सक्राइबर्स हैं इनका। और सोचिए उन्होंने अपना चांदनी चौक से Metro आ रही थी नोएडा, ठीक है, उस दौरान जो उनके साथ चीजें हुई उन्होंने एक वीडियो में कैप्चर किया। सोचिए यूट्यूबर हैं, कैमरा रहता है, फोन आजकल हर एक के पास रहता है, तो ये सोच के कहीं ना कहीं ना एक सोशल मीडिया पे आ जाएगा और बहुत बड़ा अगर आप नाम हो सोशल मीडिया पे, बहुत बड़े व्लॉगर हो, बहुत सारे सब्सक्राइबर्स हो, तो कहीं ना कहीं एक ये ताकत होती है कि हम कैमरा ऑन कर देंगे तुम्हारी सच्चाई आ जाएगी। लेकिन लोगों को उसकी भी शर्म नहीं है, ठीक है। जो घटिया लोग होते हैं, गंदे लोग होते हैं, उनको इस चीज़ का भी डर नहीं रहता है। आप समझ गए होंगे मैं किन किन के लिए कह रही हूँ। जो आज आपने देखा जिस तरह का उन्होंने टाइटल लगाया, पहले मैं टाइटल की बात करूंगी और आपको अपने पॉइंट्स, अपने कुछ बात रखना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन फ्री है, कमेंट सेक्शन ओपन है, आप बिल्कुल अपनी बातें रख सकते हैं। और एक जो डर, सही में एक डर रहता है लड़कियों में, दिन में रात में तो छोड़ ही दो, दिन में भी अगर ट्रैवल बाय Metro कर रहे हो या बाय किसी बस में ट्रैवल कर रहे हो तो भी एक डर रहता है कि यार हम लोग सेफली पहुंच जाए, है ना। तो इस डर को निकालना बहुत ज़रूरी है। और इस डर को कैसे निकालेंगे? लेकिन यस, हर लड़की को अपनी आवाज़ रेज करनी ज़रूरी है। हमेशा अपने डर में नहीं, फैमिली को नहीं बताना, किसी को नहीं बताना, कुछ हुआ हो तो छुपा लो, नहीं क्या होगा, यही चीज़ें होती हैं जो आगे और इन चीज़ों को बढ़ावा देती हैं। अब आपने देखा इन्होंने जो टाइटल डाला है, लड़कियां औरतें आज भी पब्लिक प्लेस पर सेफ नहीं हैं। आज जो हुआ मेरे साथ वो वीडियो रिकॉर्ड के साथ है। तो जिस तरह से ये चांदनी चौक गई थी शॉपिंग करने, वहां से इन्होंने बताया कि जब इनकी भाभी और इनके सिस्टर चले गए थे, I think वो लोग भी Metro से गए थे, यूजुअली ये कैब से जाती हैं, राइट। तो इन्होंने वहां से चांदनी चौक से इन्होंने ट्रेन Metro बाय Metro ये ट्रैवल कर रही थी और दो स्टेशन बाद इन्होंने शायद नोएडा के लिए चेंज भी करी Metro, ठीक है। तो उस दौरान ही इन्होंने जो इंस्टेंस बताया कि जहां इनके पीछे I think थोड़ा ब्लर किया है इन्होंने, उस लड़के की शक्ल नहीं दिखाई है। आ, मुझे तो लगता है कि ब्लर भी नहीं करना चाहिए था, आ, बिल्कुल शक्ल दिखा देनी चाहिए। ऐसे लोगों को खुद को शर्म आनी चाहिए कि जब ये ऐसी हरकतें करते हैं। तो जो चीज़ें उन्होंने बताई आप लोगों ने भी देखी होंगी कि पीछे खड़े होके चिपक रहा था, छेड़ रहा था, और कहीं ना कहीं लड़कियां ये सोचती हैं कि नहीं चलो क्या बोलूं ठीक हो जाएगा, और लोग ये सोचते हैं ना कि चलो भीड़ भाड़ में इन चीज़ों को कर लिया जाए। लेकिन ये जो चीज़ें हैं ना, हर लड़की कभी ना कभी, चाहे वो कॉलेज जाते टाइम फेस करे या अपने वर्क प्लेस पे अपने जब ऑफिस जा रही हैं तब फेस करती हैं, कोई ना कोई इंस्टेंस हर लड़की ने फेस किया है। लेकिन आखिर कब तक, ठीक है। मैं यहाँ पे ये कहना चाहूंगी Kamini जी ने जिस तरह से उस चीज़ को काफ़ी देर तक चीज़ बर्दाश्त करी, लेकिन बाद में उन्होंने अपना कैमरा ऑन किया ये सोच के कि चलो भाई कैमरे के डर से ही थोड़ा मतलब हट जाएगा। उनको पहले लगा कि ये सब कुछ जानबूझ के कर रहा है, भीड़ आ रही है फिर मेरे पास मतलब बिल्कुल क्लोज आता जा रहा है। उसके बाद इन्होंने जिस तरह से अपना वीडियो रिकॉर्ड किया, मतलब उसका आ गया है, ब्लर हुआ है, हालांकि उसका थोड़ा सा फेस विजिबल हो रहा है। तो ऐसे लोगों को शर्म आनी चाहिए, जब उनकी फैमिली देखेगी तब उनको आ, उनकी फैमिली मेंबर्स को भी पता चलना चाहिए कि देखो हमारा बेटा किस तरह की हरकतें कर रहा है, है ना। और Kamini जी मैरिड है, उनका बच्चा भी है। ये चीज़ सिर्फ़ लड़कियाँ नहीं मतलब औरतों के साथ, लड़कियों के साथ, छोटी एज की औरतें हों, बुढ़ियाँ हों, सबने फेस की है, ठीक है? लेकिन जिस तरह से वीडियो के बाद जैसे उन्होंने कैप्चर किया कि उसके अंदर थोड़ा डर आ जाए, वो फिर कहीं पीछे चला गया मतलब फिर दिखा नहीं। तो मैं कहती हूँ कि सही किया रिकॉर्ड करके और इस चीज़ से एक, क्योंकि ये Influencer है, काफ़ी लोगों ने इनके कमेंट सेक्शन में लिखा है कि अगर आपको ब्लर ही करना था तो आपको ये क्लिप नहीं डालनी चाहिए थी। तो मुझे लगता है कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। इन्होंने बोला कि मेरे हस्बैंड ने मना किया था, लेकिन मुझे लगता है बिल्कुल डालनी चाहिए ताकि ऐसे लोगों को, ठीक है, इनके आस पड़ोस में, इनकी फैमिली मेंबर्स को इनकी सच्चाई पता चले कि ऐसे ही एलिमेंट्स होते हैं, ऐसे ही लोग होते हैं। लोग कहते हैं ना, किस तरह की मेंटेलिटी होती है ऐसे साइको लोगों की। यही होते हैं जो कभी मोलेस्ट करते हुए दिखते हैं, जो कभी ईव टीजिंग करते हुए दिखते हैं और जो कभी इन बढ़ते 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 ये चीज़ें रेप का रूप भी ले लेती हैं, ठीक है? तो इस चीज़ पे Kamini जी का जो आज का वीडियो है मैं अप्रिशिएट करूँगी और गुस्सा आता है जब इस तरह के लोग दिखते हैं, ठीक है? वो कितने मतलब इनको इतनी सी भी शर्म नहीं होती, वो सोचते हैं कि नहीं चलो ठीक है, किसी को पता नहीं चलेगा। और वो लेडी कब तक कब तक मतलब एक ना आ, मतलब सोच रही थी कि नहीं चलो अब अब हटेगा अब हटेगा अब हटेगा। भीड़ का बहाना बना के इस तरह की हरकतें सही में शर्म आनी चाहिए ऐसे लोगों को, शेम ऑन you. और लोगों ने भी इनको आज जिस तरह से इन्होंने आज वीडियो में बताया है कि पब्लिक प्लेस पे सोचिए, पब्लिक ट्रांसपोर्ट, Metro है ना, और मैं यहाँ पे रहती हूँ, मैं out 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 of India हूँ, मैं जर्मनी में हूँ। यहाँ पे जो ट्रेन्स हैं वो बहुत सेफ है, ये सब चीज़ें तो सोच भी नहीं सकते हैं। और मेरे को लगता है कि जब लड़कियों को ये सोचना पड़े कि नहीं हम कैब से जाएं, तो क्या कैब भी सेफ है? आपको ये भी सोचना चाहिए। हर लड़की के लिए कैब भी सेफ होनी चाहिए। Metro जब पब्लिक ट्रांसपोर्ट है तो वहां पे भी उसको जाने में ये एक बार भी ये नहीं सोचना चाहिए कि नहीं मैं जाऊंगी, भीड़ होगी तो मेरे साथ ये ना हो जाए। अरे भाई क्यों, ऐसी चीज़ें होनी ही नहीं चाहिए, चाहे वो कैब से जाए चाहे वो ट्रेन से जाए, ठीक है। हर चीज़ हर जगह सेफ्टी ये प्रायोरिटी होती है जो होनी चाहिए लड़कियों के लिए। तो <clears throat> सब लोगों ने आज लिखा है कि आ, बिल्कुल आपने सही किया और आ, मतलब बहुत बढ़िया किया कि आपने वीडियो बना के हमें एक सीख मिले, ऐसे लोगों के साथ ऐसा ही करना चाहिए। क्योंकि ये चीज़ें जितनी भी लड़कियां शिकार करती हैं लेकिन छुपा लेती हैं कि नहीं बताती हैं, वो सोचती हैं कि नहीं चलो हमारे पेरेंट्स क्या कहेंगे, लेकिन इन चीज़ों से ना ऐसे लोगों को, ऐसे एलिमेंट्स को, ऐसे मैं क्या बोलूँ, ऐसे लोगों को बढ़ावा मिलता है। तो हर लड़की अगर स्ट्रांग हो जाए, हर लड़की अपनी अगर आवाज़ रेस करे ऐसे लोगों के लिए, छुपाए ना उसी टाइम। और जिस तरह से Kamini जी ने चिल्ला के बोला कि थोड़ा डिस्टेंस बना के आप नहीं खड़े हो सकते हैं, तो उसको थोड़ी शर्म तो आई होगी ना उसकी हरकत पे। तो यही जो कहते हैं ना, हिम्मत आनी चाहिए हर लड़की को। और कुछ लोगों ने भी लिखा है कि उस टाइम आपको थप्पड़ मारना चाहिए था खींच के, तो मुझे लगता है बिल्कुल थप्पड़ से थप्पड़ जरूर पड़ना चाहिए था इस तरह से। और <clears throat> सबने लिखा है यू आर राइट दी बिल्कुल सही बोल रहे हो, हमें पर फील हो जाता है बैड टच है या कुछ और, ऐसे कैसे लोग होते हैं जो समाज को गंदा करते हैं। और <clears throat> काफ़ी लोग एग्री करते हुए दिख रहे हैं। कुछ लोगों ने लिखा है कि आपने सही किया ये क्लिप डाल के, अकेले लड़की या अकेले लेडीज़ को देखकर ज़्यादा बदतमीजी करते हैं, पर इनको अच्छे से सबक सिखाना चाहिए। बिल्कुल सही किया वीडियो बनाकर ऐसे लोगों को दिखाना चाहिए, कोई सेफ़ नहीं है इस टाइम, क्या बच्चे, क्या बूढ़े। तो एक ने लिखा है, ये तो आप थी, सोचो अगर स्कूल की, कॉलेज की लड़कियाँ होती बेचारी, वो तो बोल भी नहीं पाती। When we travel in public हमने सिर्फ़ अपने लिए ही नहीं, लड़कियों को देखकर तो ज़रूर हेल्प करना चाहिए। भाई सबको हेल्प करनी चाहिए एक दूसरे की, आवाज़ रेस ज़रूर करनी चाहिए। आपने ब्लर क्यों किया? हद है। Influencer होके आप आवाज़ नहीं उठा रहे हैं तो क्या सिखा रहे हैं? आपको वीडियो और लड़के को ले जाके पुलिस को बताना चाहिए। आप भी तो इग्नोर ही किया, Metro के बाहर ही पुलिस होती है। पर्स के लिए आप कंप्लेंट कर सकती हैं, पर मिसबिहेव के लिए नहीं, हद है। तो यहाँ पे मुझे भी इस चीज़ से थोड़ा सा मुझे भी फील हुआ, जिस तरह से इन्होंने सिर्फ़ वीडियो बनाया और इन्होंने अभी भी वीडियो में ब्लर किया, ठीक है, क्योंकि इनका अपना वो था कि मेरे हस्बैंड ने मना किया, लेकिन यस आप Influencer हैं, आप चाहती तो उसको पकड़ के सारी भीड़ इकट्ठी करके आप उसको पुलिस थाने लेके जाती, ये एक एग्ज़ाम्पल सेट होता है ना, लेकिन क्या था इनके मन में, इन्होंने और ज़्यादा स्टेप नहीं लिया, ज़्यादा एक्शन नहीं लिया, लेकिन मुझे भी लगता है कि बिल्कुल आपको कंप्लेंट करनी चाहिए थी, क्योंकि आप Influencer हो, अगर आपने सोशल मीडिया पे चीज़ दिखाई है तो आपका अगर एक स्टेप और ज़्यादा जाता तो ये और दूर तक लड़कियों तक जाता और लोगों तक आवाज़ जाती आपकी, राइट। बाकी उधर मैंने निकी का भी वीडियो देखा जहाँ पे आ, उन्होंने कुछ कमेंट्स आ रहे थे जहाँ पे लोग कह रहे थे कि धनुआ धनवी का एक ही स्कूल में एडमिशन क्यों नहीं करवाया, जहाँ पे धनुआ पढ़ता है वहीं पे एडमिशन कराओ। तो उन्होंने ये चीज़ क्लियर करी है कि ये बहुत टाइम से लोग मुझसे पूछ रहे थे कि मैं यही चाहती हूँ, हमेशा से हम ये चाहते थे हमारी बच्चों का जो स्कूल का एडमिशन है हम पास में ही कराएँ। धनुआ का थोड़ा दूर है स्कूल, वो बाय बस जाते हैं, आपने देखा होगा यूजली Kamini और अजीत छोड़ के भी आते हैं। तो धनवी का हम लोग पास में एडमिशन चाह रहे हैं कि पास में ही हो जाए। मैं लड़की की माँ हूँ, बहुत सारी चीज़ें दिमाग में होती है। तो देखिए, जब आप इंडिया में रह रहे हो या इंडिया में किसी भी जगह पे रह रहे हो, सेफ्टी पर्पस हर माँ सोचती है, चाहे उसका बेटा हो चाहे बेटी हो, ये कंसर्न सबके दिमाग में रहता है। और मुझे लगता है कि जब आपको स्कूल, क्योंकि इंटरव्यूज वगैरह भी होते हैं, जहाँ पे आपके बच्चे का होना होता है वहाँ पे होता है, जहाँ मतलब भेजते हैं, चाहे दूर हो या पास हो, लेकिन हाँ अपनी तरफ से पेरेंट्स ज़रूर कोशिश करते हैं कि बच्चे को सबसे मतलब सेफ्टी सबसे इंपॉर्टेंट रहती है कि पास में ही अगर एडमिशन हो जाए, है ना, और जहाँ पढ़ाई भी अच्छी हो। तो खैर वो तो हमें पता आने वाले टाइम पे पता चल जाएगा कहाँ पे एडमिशन हो, लेकिन इनका कंसर्न भी मैं समझती हूँ क्योंकि मैं भी खुद एक मदर हूँ और मेरी भी बेटी है, राइट। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एंड येस, मुझे लगता है Kamini जी को और स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए था। आ, सिर्फ आपने उसको कैमरे में रिकॉर्ड किया, आपने उसको बोला टेस्ट, उससे कुछ नहीं होता। अगर आप उसको चाहती तो पुलिस स्टेशन भी पकड़ के लोगों को इकट्ठा करके लेके जा सकती थी, राइट।
बाकी इनका क्या क्लैरिफिकेशन होगा, क्या इनका आ, बोलना चाहेंगे इनकी वीडियो में हमें पता चल जाएगा। बाकी यस, ऐसे लोगों के लिए आवाज़ उठानी ज़रूरी है क्योंकि कुछ लोग चुप रह के इन लोगों को और एनकरेज करते हैं इस तरह की गंदी हरकतें करने पे, राइट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching, bye bye. और जाने से पहले लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।